अ, इशिता क्रिश देख लेना एक बार। घर शो कर दे पेपर।
सर आ नहीं रहा।
हाँ आगे आगे। देखो मैं पूरा पेपर डिस्कस कर रहा हूँ, फास्ट डिस्कस करूंगा। इजी पेपर था, लास्ट के बस क्वेश्चन जो इंटीजर टाइप है ना उसमें दिक्कत आएगी, बाकी कोई दिक्कत नहीं इस पेपर में। देखो <clears throat> पहला क्वेश्चन है किसमें से within each pair of elements F and Cl, S and Se, L E, L I and Na, the elements that release more energy, यानी इस, किसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा है। तो एफ और सीएल में तुम्हें पता है किसकी होती है ज्यादा, सीएल की। एफ का साइज छोटा, रिपल्शन हो जाएगी इनकमिंग इलेक्ट्रॉन को from the valence electrons. Same S और एस ई में बोला तो एस की ज्यादा है, सल्फर की, क्योंकि सल्फर का ऑप्टिमम साइज है, सही ना। ऑक्सीजन की सबसे कम होती है इस ग्रुप में, याद होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लिथियम सोडियम में लिथियम का साइज छोटा है, लिथियम की ज्यादा है। तो इससे आंसर कौन सा आ जाएगा, थर्ड। फिर the redox reaction, redox reaction among the following is, तो N two plus O two combine कर रहा है, दिख ही रहा है क्लियर। हाई टेम्परेचर पे क्या बनता है, एनओ। एटमॉस्फेयर होता है जब लाइटनिंग होती है, सही ना, जब लाइटनिंग होती है तो कंबाइन करते हैं। एन की स्टेट जीरो से प्लस टू हो गई है, ओ की स्टेट, अ, जीरो से माइनस टू हो गई है, तो ये आ जाएगा आंसर। और बाकी formation of ozone from atmosphere oxygen three O two gives two O three, ये कोई रिडॉक्स रिएक्शन नहीं है। H two S four N O H acid base reaction है, कोई रिडॉक्स नहीं है। ऐसे ही C O H two whole six C L three A G N O three precipitation reaction है, ए जी सी एल बनेगा, कोई रिडॉक्स रिएक्शन नहीं है। फिर नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, इसमें बोला कि, अ, एट से डी में इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। तो octahedral complex C O three plus दे रखा है ना, सी ओ थ्री प्लस है with strong field ligand, strong field ligand have high magnetic moment, ये तो गलत हो गया। सी ओ थ्री प्लस मतलब argon three D six, three D six है तो टी टू जी सिक्स हो जाएगा, मैग्नेटिक मोमेंट इसकी ज्यादा नहीं होगी, सही ना, क्योंकि बैक पेयरिंग हो जाएगी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की वजह से। फिर डेल्टा लेस देन पी अगर है, यानी वीक फील्ड लिगेंड है, तो d electron configuration of C O three plus in an octahedral complex is T two G four E G two. तो delta, delta O less than P है, clear. Delta O less than अगर पी होगा तो यानी वीक फील्ड लिगेंड है, वीक फील्ड लिगेंड है, और कोबाल्ट थ्री मतलब कोबाल्ट थ्री प्लस मतलब छह इलेक्ट्रॉन्स, सही ना। कोबाल्ट थ्री प्लस मतलब छह इलेक्ट्रॉन्स है, छह इलेक्ट्रॉन से तो क्या होगा, छह इलेक्ट्रॉन टी टू, पहले टी टू जी में जाएंगे इलेक्ट्रॉन्स, एक दो तीन, टी टू जी में गए, चार पांच और छठा इलेक्ट्रॉन नीचे आएगा, तो answer T two G four E G two answer आ जाएगा, T two G four E G two, तो ये करेक्ट है। फिर wavelength of light absorb is lower, इसकी, इसका स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो इसका एनर्जी एब्जॉर्ब ज्यादा होगा, वेवलेंथ एब्जॉर्प्शन कम होगा। ये वीक फील्ड लिगेंड है हेलोजन, सही ना, हेलोजन क्या है, वीक फील्ड लिगेंड, तो इसलिए नहीं हो पाएगा इसमें, तो ये करेक्ट आंसर है। डी में, uh, if the delta delta O for octahedral complex is this, then tetrahedral complex के लिए वैल्यू क्या होगी? तो तुम्हें पता है एनर्जी डायरेक्ट दे रखी है तो डेल्टा टी होता है four by nine of approximately, ये डिराइव करा रखा है डेल्टा ओ। सॉल्व करोगे नेचुरल सी बात है इसके आधे से कम ही आएगा आंसर, तो ये तो सिक्सटीन थाउजेंड दे रखा है तो गलत हो जाएगा। तो स्टेटमेंट जो करेक्ट है कौन सी करेक्ट है अब, सही ना, करेक्ट करेक्ट कौन सी है, बी और सी, और अब पूछा है इनकरेक्ट तो ए और डी आंसर आ जाएगा, फोर्थ आंसर। फिर पॉसिबल फॉर ऑप्टिकल आइसोमर्स, ये क्लियर है क्वेश्चन बिल्कुल, M A to B two है, M A to B two है, एस पी थ्री हाइब्रिडेशन एक बार लेना है और एक बार डी एस पी टू, दोनों के दोनों ऑप्टिकल आइसोमर्स शो नहीं करेंगे, ऑप्टिकल आइसोमर पूछे, टेट्राहेड्रल में भी नहीं होगा और ऑक्टाहेड्रल जो स्क्वायर प्लेनर है वो तो है ही प्लेनर, तो उसमें तो direct molecular plane of symmetry होगी, तो जीरो जीरो आंसर आ जाएगा, सही है। नेक्स्ट नोट करना आगे क्वेश्चन नंबर आ गया इसमें, in the, in the following reactions products A and B respectively are, reaction हुई है Cl2 की हॉट एंड कंसंट्रेटेड NaOH के साथ, ये तो आज ही की शायद क्लास में डिस्कस हुआ था, NaCl plus NaClO3 बनेगा, तो NaClO3 आगे, आगे आंसर एक, और ऐसी CaOH twice और डाइल्यूट Cl2 के साथ, डाइल्यूट Cl, CaOH twice dilute है तो इसमें आंसर सीधा आ जाएगा CaOCl whole twice, calcium hypochlorite, answer one आ जाएगा। ये क्लास में हुआ था आज, ये जब क्लास आज मैंने पढ़ाया तो हिंट आज आया था घर भी ये क्वेश्चन क्लास में इस टाइप का कुछ, हाँ जब I don't test कराया था तो मैंने हिंट दिया था एक NaOH plus I टू, याद आ गया कि नहीं?
नहीं सर, सेम पूरा सेम बता दिया था क्लास में लगभग, बस सीए वाला नहीं था।
हाँ क्लास, हाँ, ये पार्ट नहीं था, हाँ लेकिन
मतलब सीए का आपने बोल के बता दिया था कि उसमें सी ओ एच वैसे बन जाएगा।
हाँ क्योंकि वो आया था ना दोनों, मैंने आइडोफॉर्म टेस्ट में दोनों रिएक्शन कराई थी आज, तो आइडोफॉर्म टेस्ट में आ गया था आज ये, तो मैंने तुम्हें बोला भी था कि दस पेपर करोगे दस में से दो पेपर में हो सकता है ये आ जाए, एक बार डाइल्यूट NaOH के साथ, एक बार कंसंट्रेटेड NaOH के साथ, तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो which the following statements is correct, तो इसमें क्या कहते हैं बायोमोलिक्यूल्स का बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अगर ग्लूकोज को हम ट्रीट करते हैं कंसंट्रेटेड HNO3 के साथ, तो दोनों ऊपर और नीचे दोनों ऑक्सीडाइज हो जाएँगे। मैं कन्फिगरेशन शो नहीं कर रहा हूँ, डायरेक्ट बता रहा हूँ, ये मिल जाएगा तुम्हें ग्लूकैरिक एसिड या सैकेरिक एसिड। और अगर तुमने ब्रोमीन वाटर डाल दिया इसके अंदर, सही ना, ब्रोमीन वाटर डाल दिया या फिर टोलेंस डाल दिया या फिर फेलिंग सोल्यूशन डाल दिया, तो उस केस में सिर्फ ऊपर वाला पार्ट ऑक्सीडाइज होगा, ग्लूकोनिक एसिड मिलेगा, नीचे सेम रहेगा, नीचे सेम रह जाएगा, तो ये मिल जाएगा ग्लूकोनिक एसिड। तो ग्लूकोनिक एसिड कैसे मिला? Partial oxidation product of glucose, ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन था, सेकंड आंसर आ जाएगा। फिर bond order and magnetic moment of C N minus, देखिए रहा C triple bond N minus होता है, करने की जरूरत ही नहीं है इसको तो। तो बॉन्ड ऑर्डर इसका थ्री है और magnetic and the magnetic characteristics, magnetic characteristics क्या आ जाएगी इसकी, क्या आएगा इसमें, जो एमओटी जब भरोगे वैसे भी डायरेक्ट पता लग रहा है फोर्टीन इलेक्ट्रॉन से तो डायमैग्नेटिक ही होगा, है ना, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन से तो डायमैग्नेटिक। ई वन में पैरामैग्नेटिक कौन से थे, ई वन में पैरामैग्नेटिक कौन से होते हैं, नहीं याद।
सर टेन और सिक्सटीन वाले।
टेन और सिक्सटीन, टेन बी टू और ओ टू सिक्सटीन, वही थे दो इवन में, अदरवाइज इवन वाले हमेशा डायमेट्रिक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इक्वेशन दैट इज इनकरेक्ट, सही ना, incorrect statement that is incorrect is, incorrect statement पूछी है तो देखो मोलर कंडक्टिविटी एन ए, ये तो तुम अगर डायरेक्ट निकालोगे तो देखो उससे भी हो जाएगा, N A B R minus N A I, तो एन ए से एन ए कैंसिल, ये बी आर माइनस आई आया, इधर K B R minus N A B R, तो बी आर से B R cancel, K minus N A आ रहा है, तो क्या आएगा इक्वल? नहीं आ सकता कभी इक्वल, नहीं आएगा ना, एक बार चेक कर लो दोनों साइड बैलेंस करके, ये आएगा इक्वल शायद, इधर आ गया ना, हाँ ये आ गया इधर बी आर और आई आया इधर, और इधर बी आर और नहीं के और आई एन ए आया, आएगा इक्वल कि नहीं है?
सर नहीं नहीं आ रहे थे बराबर।
इनकरेक्ट हो गया ना ये तो, ये कभी इक्वल आ ही नहीं सकता, तो अनइक्वल है।
हाँ।
अगले में देखो अगर एच टू ओ है, एच टू में ये तो दिख ही रहा है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, ये तो हो जाएगा, करेक्ट है, तो आंसर इनकरेक्ट पूछा तो यही होगा। देखो अगले में देखो K C L minus N A C L, तो C L C L cancel, K minus N A आया, इधर भी के माइनस एन ए आ जाएगा। ऐसे ही देख लो N A B R minus N A C L, N A N A cancel, B R minus C L आ रहा है, इधर भी बी आर माइनस सी एल आ रहा है, तो ये तो हो जाएगा ना डायरेक्ट क्वेश्चन, ये इनकरेक्ट पूछा है तो वन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन प्रोटेक्शन वाला, इजी पार्ट, प्रोटेक्शन वाला ना ये, देखो in the following reaction sequence N H two A C two, A C two O या एसिटाइल क्लोराइड डालें तो N H C O C S three बन जाएगा।
Yes sir.
फिर B are to acetic acid में डाला, पैरा पोजीशन ब्लॉक्ड है, ऑर्थो पे क्या आ जाएगा बी आर, ऑर्थो पोजीशन में बी आर, तो हम डायरेक्ट आंसर देगा। कन्वर्जेंस का एक छोटा सा पार्ट है ये, कन्वर्जेंस मैंने बहुत बड़ी बड़ी की है, उसका एक छोटा सा पार्ट है, वन आंसर आ जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन है
सर इसमें मिथाइल मिथाइल वाले ऑर्थो पे नहीं लगना चाहिए बी आर।
मिथाइल वाले, नहीं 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 एनएच वाला हमेशा ये तू, अ, गर्व वो चेक कर, activate, highly activating groups, moderately activating groups और वीकली एक्टिवेटिंग ग्रुप्स, याद आ गया कि नहीं है?
हाँ सर मॉडरेट, हाँ मॉडरेटली में आता है ये N C O C H three वाला।
याद है ना, प्लस आर इफेक्ट है ये, ध्यान आ गया कि नहीं?
अच्छा मतलब सी एच थ्री वीकली है और N H C O C H three moderately है, तो इसलिए उसके पे लगा।
हाँ एनएच आ गया ना, इसीलिए वो लिखा रखा ना मैंने पूरा एक ऑर्डर,
हम्म। हाँ सर वो वो तो याद था, लेकिन वो मतलब इसमें मेरे को लगा कि प्रोटेक्शन होएगी तो लगेगा नहीं उसमें।
अप्लाई नहीं कर पाया, हाँ इसीलिए तो गर्व ऑब्जेक्टिव करना बहुत जरूरी है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टू ओपन बीकर्स हैं, open beaker, two open beakers, one containing a solvent, other containing a of that solvent, मतलब other containing mixture of that solvent with a non volatile solute are mixed together in a container over time, क्या होगा? मतलब ऐसे ऐसे मिक्स कर दिया, यहाँ पे एक कंटेनर, यहाँ एक कंटेनर, एक में पानी पड़ा हुआ है मान लो, और एक में पानी और साथ में शुगर वगैरह है, तो कुछ टाइम के बाद जिसमें पानी पड़ा हुआ है उसके वेपर ज्यादा बनेंगे, ये एस्केप करेगा, और इसके वेपर्स कम बनेंगे क्योंकि इसमें नॉन वोलेटाइल, इस वाले के वेपर्स कम बनेंगे क्योंकि इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट बना हुआ है, पड़ा हुआ है, तो इसलिए सॉल्वेंट वाला वॉल्यूम कम हो जाएगा और जो सॉल्यूशन वाला वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा कंडेंसेशन होने के बाद इक्विलिब्रियम पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये क्लास में कराया हुआ क्वेश्चन जब एक्सट्रैक्शन पढ़ाया था, याद होगा तुम्हें, क्रोमेटोग्राफी वाला।
सर कराया तो हुआ है।
हाँ ये कराया कर, देखो इसमें मैं डायरेक्ट बता रहा हूँ, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्रोमेटोग्राफी का। ये मैंने अभी भी शायद तुम्हें प्योरिफिकेशन में भी कराया था, शायद ये कराया था क्या प्योरिफिकेशन में?
सर बस मतलब वो बताया था जैसे पोलर पोलर साथ में होंगे तो वो ज़्यादा वो होगा।
ये सेम क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया होगा वैसे, मेरा, मेरे को जो ध्यान आ रहा है।
सर सेम पहले कराया था, इस मेरे को अब की बार नहीं याद आ रहा कि अब की बार कराया था।
बस चलो कुछ नहीं होता पहले, हाँ ये स्टार्टिंग में कराया होगा जब मार्च में क्लास स्टार्ट हुई थी तब कराया था शायद ये question. Chromatography column packed with silica gel as stationary phase was used to separate a mixture of mixture of compounds containing benzanilide, benzanilide है, बेंजीन के ऊपर N H C O C H three, benzanilide, दूसरा है एनिलीन और तीसरा है, तीसरा एसिटोफिनॉन।
हाँ ये पहले कराया था।
तो तुम्हें दिख रहा है इसके अंदर सबसे ज्यादा मैग्नेटिक जो डाइपोल मोमेंट आएगी किसकी आएगी सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट? ओ इलेक्ट्रॉन लेके गया, ओपन नेगेटिव सी पे पॉजिटिव, सबसे ज्यादा डाइपोल मोमेंट आएगी एसिटोफिनॉन की। पाई इलेक्ट्रॉन से इजीली चार्ज ट्रांसफर होगा ओ की तरफ सी से, तो इसलिए इसकी डाइपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होगी। और N H C O C S three वाले में पाई बॉन्ड तो है ही, एन के इलेक्ट्रॉन्स भी जाएँगे, लेकिन एन के इलेक्ट्रॉन बेंजीन की तरफ भी जाएँगे, तो इधर डाइपोल मोमेंट थोड़ी सी क्या हो जाएगी, इधर डाइपोल मोमेंट थोड़ी सी कम हो जाएगी। और एन एच टू में तो कोई पाई इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, तो इसमें डाइपोल मोमेंट सबसे कम होगी। सबसे ज्यादा पोलर है एसिटोफिनॉन, इसलिए जो पोलर सॉल्वेंट है कौन सा, एथाइल, इथाइल एसीटेट, ये सबसे पोलर है, ये पोलर सॉल्वेंट ना, इसका अमाउंट ज्यादा है, तो इसे पोलर सॉल्वेंट जल्दी से साथ में ले जाएगा एसिटोफिनॉन को, सेकंड नंबर पे ले जाएगा इसको N H C O C S three को, यानी पहले सी फिर ए और फिर बी आंसर आ जाएगा, सी ए बी, सही ना, सेकंड आंसर आ जाएगा C then A then B. कर नीचे कर ले, मैं हिंट दे रहा हूँ, ट्राई तुम्हें खुद करने क्वेश्चन सारे। ट्वेल्थ क्वेश्चन, ट्वेल्थ क्वेश्चन में रिएक्शन देखो, इसमें तो रिएक्शन ही नहीं होगी, क्लोरोबेंजीन रेजोनेंस स्टेबलाइज है, इसमें C L two dark, dark में डाला हुआ है, एनसीईआरटी में दे रखा है इलेवंथ क्लास की, तो छह जगह सी एल आ जाएगा, एक्सेस में डाला हुआ है इसलिए। और इसमें कोई रिएक्शन नहीं होगी, विनाइल क्लोराइड रेजोनेंस स्टेबलाइज है, और ऐसे ही इसमें रिएक्शन हो जाएगी क्योंकि allyl carbocation highly stable, C L हटने के बाद एलाइल कार्बोटाइन हाईली स्टेबल, तो आंसर जो है इसका बी आ जाएगा और डी आ जाएगा, बी और डी रिएक्शन होगी, यानी आंसर सेकंड आ जाएगा, बी और डी में रिएक्शन हो जाएगी। थर्टीन क्वेश्चन, थर्टीन क्वेश्चन, ये स्टेट्स ऑफ मैटर का क्वेश्चन है डायरेक्ट। सबसे ज्यादा वेलोसिटी सी होगी और ये आरएमएस वेलोसिटी होती है अंडर रूट में three, three R T by M, states of matter का है। फिर सेकंड नंबर पे आएगा ये स्टेट्स ऑफ मैटर चैप्टर जो है एडवांस में है, जरूर ध्यान रखना, उसमें नहीं है, ये नीट में भी नहीं है और मेंस में भी नहीं है। बी जो है सेकंड नंबर वाली रिएक्शन है, ये एवरेज वेलोसिटी है अंडर रूट में eight R T by pi M, और ए जो है ये कौन सी वेलोसिटी है, most probable velocity under root में टू आर टी बाई एम, तो उसके अकॉर्डिंग आंसर अगर निकालोगे तो ए है एम, हाँ ये आ गया, फोर्थ आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन डिकम्प फिर ये अमंग द फॉलोइंग, ये तो क्वेश्चन डायरेक्ट क्वेश्चन है बिल्कुल, जिसने हाइड्रोजन चैप्टर किया हुआ है वो डायरेक्ट कर लेगा एनसीईआरटी से डायरेक्ट हर एक चीज इसमें, हर एक चीज एनसीईआरटी से। पहले decomposition hydrogen peroxide gives oxygen, बिल्कुल सही है, H two plus half O two मिलता है। और दूसरा जो है like hydrogen peroxide, like hydrogen peroxide compound K C L O three, इसके अंदर ऑक्सीडाइजिंग एनायन है, P B N O three whole twice oxidising anion है, N N O three oxidising anion है, ये सब क्या देंगे, ऑक्सीजन गैस देंगे। जैसे के सी एल ओ थ्री देगा K C L plus three by two O two, P B N O three whole twice देगा पी बी ओ, पी बी ओ देगा ना litharge yellow colour plus N O two plus half O two, N N O three देगा बहुत important N N O two plus half O two, क्योंकि सोडियम बड़ा है तो एन एन ओ टू मिलता है इसमें, ये N O two negative ion को संभाल लेगा। फिर टू, ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन है, two ethyl anthraquinol is use for industrial preparation of hydrogen peroxide, जो प्रिपरेशन रखी है हाइड्रोजन पेरोक्साइड की हाइड्रोजन चैप्टर के अंदर, उसके अंदर आ जाएगा ये। फिर hydrogen peroxide is also use for manufacturing of sodium perborate, sodium perborate detergent वगैरह में यूज होता है, उसकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड यूज होता है। डायरेक्ट यूजेस में चेक करना, चारों स्टेटमेंट करेक्ट है, थर्ड आंसर आ जाएगा। फिर फिफ्टीन क्वेश्चन, फिफ्टीन क्वेश्चन देखो, फिफ्टीन क्वेश्चन कैसे करोगे, यहाँ पे दे रखा है ये है सब्स्टिट्यूशन यानी के एस, एलिमिनेशन यानी के ई। एक बार डाला है रिएजेंट तुमने C S three C H two O negative, इसको ए मान के करना है, एक बार ये डाला है तो जो म्यू है, म्यू है K S by K E, mu A मान लो उसको, म्यू ए भी होगा K S by K E, mu A होगा के एस यानी सब्स्टिट्यूशन बाय एलिमिनेशन। तो तुम्हें पता है अगर ये डालेंगे तो ये एलिमिनेशन कम करेगा, सब्स्टिट्यूशन ज्यादा करेगा, क्योंकि ये प्राइमरी है, स्टेरिकली हिंडर्ड नहीं है, स्टेरिकल स्टेरिक क्राउडिंग इसके पास ज्यादा नहीं है, तो ये क्या करेगा, सब्स्टिट्यूशन ज्यादा करेगा देन एलिमिनेशन, तो म्यू ए की वैल्यू ज्यादा। लेकिन जब ये डालोगे तुम तो ये एलिमिनेशन ज्यादा करेगा, एलिमिनेशन ज्यादा करेगा देन सब्स्टिट्यूशन, इसलिए म्यू तो किसकी वैल्यू ज्यादा होगी, इस वाले रेट कांस्टेंट की वैल्यू ज्यादा होगी। तो यानी इस केस में म्यू ए जो हो जाएगा वो ज्यादा हो जाएगा, जब इसमें इसकी वैल्यू ज्यादा है यानी म्यू ए ज्यादा हो गया, और इस वाले केस में ई वाले की वैल्यू ज्यादा है तो उसमें क्या हो जाएगा, एलिमिनेशन। इसलिए म्यू आंसर क्या आ जाएगा इसका, आ, इसका answer A greater than B और के, यही थर्ड आंसर है ना इसका, एक बार चेक करना,
यस सर, थर्ड वाले याद।
हाँ थर्ड वाले का आंसर आ जाएगा के ई बी, एलिमिनेशन वाले का रेट कांस्टेंट ज्यादा है ना सब्स्टिट्यूशन वाले का। फिर अगला क्वेश्चन जो है, next question 16, refining, refining method used when the metal and the impurities have low and low and high melting point. Liquation छह मेथड्स रिफाइनिंग के जो एनसीईआरटी में दे रखे हैं, एक्सट्रैक्शन चैप्टर में करा रखा है। दूसरा क्वेश्चन है एक्सट्रैक्शन का, लिक्वेशन आंसर आ जाएगा।
फिर next question, the correct order of stability of the following alkoxides is. तो इसमें स्टेबिलिटी का पूछा है, तो इसमें एक्सटेंडेड कंजुगेशन, नेगेटिव यहाँ पे पाई बॉन्ड के साथ रेजोनेंस, फिर इस नेगेटिव की NO2 के साथ रेजोनेंस हो जाएगी, एक्सटेंडेड कंजुगेशन। इस वाले केस में O माइनस की रेजोनेंस सिर्फ इससे होगी और NO2 होगा सिर्फ माइनस आई इफेक्ट। इस केस में NO2 का सिर्फ माइनस आई इफेक्ट है, तो आंसर आ जाएगा सी, सबसे ज्यादा स्टेबल हो जाएगा सी, सी के बाद स्टेबल होगा बी, बी के बाद A, C B A, one answer होगा इसका। Eighteen question, the ammonia released on quantitative reaction of 0.6 gram ammonia. 0.6 gram ammonia मतलब 0.01 मोल हो गया, सही ना। 0.6 ग्राम अमोनिया है, इसका अंदर भी 0.01 मोल हो गया, और 0.01 मोल अमोनिया है, ट्रीट किया सोडियम हाइड्रोक्साइड से, NH2 CONH2 को ट्रीट किया NaOH के साथ, तो ये 2 मोल अमोनिया रिलीज कर देगा, स्ट्रॉन्ग बेस डाला है, 2 मोल अमोनिया देगा, यहाँ से क्लीवेज, यहाँ से क्लीवेज, यहाँ H, यहाँ H, 2 अमोनिया आ गए, और C, CO के साथ, CO के साथ ONA, ONA लगा देना, मतलब Na2CO3 मिल जाएगा सीधा, Na2CO3, ये मिल गया 2 अमोनिया, 2 मोल अमोनिया। यहाँ पे ये 0.01 मोल है, ये 0.02 मोल मिलेगा, ये 0.02 मोल मिलेगा, 0.01 मोल, 0.02 मोल, 0.02 मोल मिल गया। तो 0.02 मोल अगर है और तुम्हें दिख रहा होगा हर ऑप्शन में HCl है, तो HCl के मोल भी इतने ही होने चाहिए, सही ना, HCl के मोल भी इतने ही होने चाहिए कंप्लीट न्यूट्रलाइजेशन के लिए। तो इधर HCl के मोल निकालोगे तो वो आ रहे हैं 0.01, इधर निकालोगे तो two hundred into point four by thousand, ये आ जाएगा, अ, point zero eight, point zero eight, और इधर निकालोगे तो 0.02 मोल आ रहा है direct, hundred into point two divide by thousand, तो आंसर ये आ जाएगा इसमें, इसमें भी 0.04 मोल आएँगे, तो आंसर सी ये आ जाएगा थर्ड वाला। Nineteenth question, nineteenth question, nineteenth question, इसको थोड़ा सा बड़ा करिए ऊपर गर्व हो पाएगा ये थोड़ा, नाइनटीन था बस हो बस रहने दे थोड़ा, हाँ। अब इसमें डाला पहले एच बी आर, पहले एच बी आर डाला, यहाँ से क्लीवेज, यहाँ से क्लीवेज, तो ओ के साथ एच आ जाएगा और ऊपर बी आर आ जाएगा, ओ के साथ एच आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा बी आर, ये ओ के साथ एच और ये एक दो तीन कार्बन, तीन बी आर आ जाएगा, तीन है ना, एक दो और तीन, एक और कार्बन आएगा बी आर है ना, तीन कार्बन के साथ बी आर, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, तीन कार्बन के साथ बी आर लगा हुआ है, और नीचे C H two B R direct है, नीचे C H two B R direct है, फिर डाला हुआ है शायद N A dry ether, Wurtz reaction लगेगी, वुर्ट्ज रिएक्शन लगेगी, दोनों कंबाइन कर जाएँगे ये, और छह मेंबर की रिंग बन जाएगी। आंसर आ जाएगा सीधा इसका डी आंसर है शायद, देखो चेक कर लेना, डी आंसर आएगा इसका। फिर क्वेश्चन नंबर गर्व ऊपर कर एक बार, क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर कौन सा कर देखिए एक बार दिख नहीं रहा question. Question number twenty, question number twenty, two H two plus two N O gives N two plus two H two O. The observed rate expression is this. ये रेट एक्सप्रेशन फॉरवर्ड का है, is this. The rate for the reverse expression is rate for the, अगर मैं इस रिएक्शन को डायरेक्ट देखूँ और बोलूं तुम्हें आर एफ क्या है, तो तुम कहोगे आर एफ, आर एफ होगा के एफ इंटू एच टू का स्क्वायर इंटू एन ओ का square, K F into H two का स्क्वायर इंटू एन ओ का स्क्वायर। और अगर मैं तुमसे बोलूं आर बी क्या है, आर बी हो जाएगा, और इक्विलिब्रियम पे दोनों इक्वल होंगे, इक्विलिब्रियम पे ऐसा मान लेते हैं कि इक्विलिब्रियम कंडीशन होगी तो दोनों इक्वल, उससे समझ अच्छे से आएगा इसलिए बता रहा हूँ तुम्हें। तो वो होगा K B into H N two, K B into N two into H two O का square, K B into N two into H two O का स्क्वायर, ये आएगा, सही ना, K B into N two into H two O का स्क्वायर। तो तुम्हें दिख रहा है यहाँ पे कि यहाँ पे जो आर एफ मैंने लिखा है के एफ के साथ ये है, एक एच टू वाली टर्म कम दे रखी है इधर, है ना, एक एच टू वाली टर्म, एक ही एच टू दे रखा है, ये एक ही एच टू दे रखा है, इसका मतलब ये एच टू यहाँ से कट करके कहाँ पे आ गया होगा, इधर आ गया होगा नीचे, इसीलिए ये वाली टर्म आएगी आर बी वाली, R B is equal to this much, ये आर बी के इक्वल आएगा, समझ गए कि नहीं? तो इसको देख करके ऑप्शन मैच करोगे तो आंसर आ जाएगा, शायद डी आंसर है, फोर्थ, एच टू नीचे आना चाहिए। Twenty one question, twenty one question, ये डायरेक्ट रिएक्शंस है डी एंड एफ ब्लॉक की, जिसने एंट्रेंस के लिए थोड़ा प्रिपरेशन कर रखा तो आसानी से कर लेगा। पहले क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट है तो ये C R O two C L two मिलेगा, बहुत डिटेल में पढ़ाया था क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट। फिर इसमें एन डाला, ये पूरा क्रोमाइल क्लोराइड टेस्ट ही है, तो बी मिलेगा N A two C R O four, B मिल जाएगा N A two C R O four, और बी में जब डाइल्यूट एच टू फोर डाला N A two C R O four में ऐसी कंडीशन लगाएँगे तो ये बन जाएगा, पहले बनेगा N A two C R two seven, N A two C R two seven, और N A two C R two seven में साथ में एच टू ओ टू डाल दिया तो बन जाएगा सी आर ओ फाइव। अब टोटल एटम काउंट करोगे सबके मिला करके तो एटीन आ जाएंगे, टोटल एटम सबके कितने आ जाएंगे, एटीन। नेक्स्ट है ट्वेंटी टू क्वेश्चन, देखो ट्वेंटी टू क्वेश्चन, अब ये तो थोड़ा सा ठीक ठाक क्वेश्चन है, मोल कंसेप्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सही ना, मोल कंसेप्ट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको कन्वर्ट कर दिया आयनिक पार्ट में, आयनिक की तरह, क्योंकि पीएच पूछा हुआ इसमें, सही ना, पीएच पूछा है तो आयनिक में कन्वर्ट हो गया ये। मोल कंसेप्ट का जिसने कर रखा है तो बस थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, सॉल्ट हाइड्रोलिसिस, बफर सॉल्यूशन, वो सब तो आसानी से कर लोगे इसे। मोल कंसेप्ट इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि सारे चैप्टर उससे रिलेटेड है। थ्री ग्राम एसिटिक एसिड है, इसको मिक्स किया है two fifty millilitre of point one molar HCl के अंदर। तीन ग्राम एसिटिक एसिड मिक्स किया है two fifty millilitre of point one molar HCl के अंदर, and the solution made up to पाँच सौ एम एल, पाँच सौ एम एल सोल्यूशन कर दिया टोटल अभी, सही है। तो अब इस पाँच सौ एम एल एसिडिक सोल्यूशन के लिए, पाँच सौ एम एल एसिडिक सोल्यूशन के लिए ट्वेंटी, इसमें से हमने लिया twenty M L, twenty M L लिया और उसके लिए चाहिए half millilitre of five molar N A O H, ट्वेंटी मिलीलीटर के लिए half millilitre of five molar NaOH चाहिए, तो पाँच सौ मिलीलीटर के लिए कितना चाहिए होगा, चेक करो एक बार। देखो पाँच सौ मिलीलीटर के लिए कितना चाहिए होगा, half into five into five hundred divide by twenty, ये कैंसिल हो जाएगा। कितना आ रहा है ये, टू फिफ्टी बाई फोर, या इसको twenty five into five one twenty five, ये आ गया sixty two point five. Sixty two point five milliequivalent चाहिए किसके, एनएओएच के। ये सिक्सटी टू पॉइंट फाइव मिलीइक्विवेलेंट्स आ गए एनएओएच के पाँच सौ एमएल सॉल्यूशन के लिए, पाँच सौ एमएल के लिए। अब ये एनएओएच जो है ये पहले रिएक्ट करेगा एचसीएल के साथ, पहले किससे रिएक्ट करेगा, एचसीएल के साथ। तो एचसीएल और एनएओएच, एनएओएच है प्लस एचसीएल देगा NaCl प्लस H2O, जिससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि दोनों न्यूट्रल है। एनएओएच है सिक्सटी टू पॉइंट फाइव और एचसीएल है, एचसीएल है नहीं, NaOH sixty two point five नहीं है, एनएओएच हाँ और एचसीएल कितना रहेगा two fifty into point one, ये है पच्चीस, पच्चीस वाला जीरो हो जाएगा, ये लिमिटिंग रिएजेंट होगा, बचेगा ये पच्चीस गया thirty seven point five, thirty seven point five ये मिलीइक्विवेलेंट इसके बच जाएंगे। अब जो बचे हुए एनएओएच के मिलीइक्विवेलेंट्स हैं वो रिएक्ट करेंगे किसके साथ, वीकर एसिड एसिटिक एसिड के साथ। एसिटिक एसिड के मिलीइक्विवेलेंट कितने हैं, ग्राम दे रखा है, तो मिलीइक्विवेलेंट निकालेंगे three by sixty into thousand, three by sixty into thousand, ये इसके मिलीइक्विवेलेंट आ जाएंगे। ये एसिटिक एसिड लिख रहा हूं मैं, एसिटिक एसिड ACOH करके एनएओएच डाला इसके अंदर, ये है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और ये है three by sixty into thousand, कितना आएगा ये one by twenty into thousand, कितना आ जाएगा ये पचास, one by twenty into thousand, fifty आ जाएगा ना, बनेगा इससे ACONA। बफर बन रहा है, क्लियर दिख रहा है ये, जिसने कंसेप्ट पढ़ा हुआ बफर बन गया। देखो ये fifty thirty seven point five zero हो जाएगा, बचेगा ये बारह पॉइंट पाँच, ये बारह पॉइंट बच जाएगा, पाँच बच जाएगा, ये बनेगा थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। तो ये सॉल्ट, ये सॉल्ट बच गया, साथ में वीकर एसिड बच गया, तो बन गया बफर। बफर का फॉर्मूला लग जाएगा pH is equal to PK, PK दे रखा है इसके अंदर, पीके है दिया है ये रहा four point seven five, PK four point seven five है, four point seven five plus log of salt, salt है थर्टी सेवन पॉइंट फाइव और एसिड है ट्वेल्व पॉइंट फाइव, ये दिख रहा है क्लियर, थ्री आ गया, तो four point seven five plus log three, log three होता है point four seven seven one, solve करोगे फाइव पॉइंट टू टू से फाइव पॉइंट टू फोर तक आंसर आ जाएगा, वो मैंने तुम्हें दे रखा है, सही ना। तो ये क्वेश्चन अच्छे लेवल का एक आया हुआ है, तो ठीक ठाक क्वेश्चन है मेंस के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन जिसने किया हो ना, मैं सिर्फ हिंट दे रहा हूँ, ध्यान रखना, ये आना चाहिए तुम्हें खुद, मैं सिर्फ हिंट दे रहा हूँ यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, question number twenty three, twenty three question direct है, ये तुमसे हो जाएगा। इथेनॉल है, इथेनॉल को ऑक्सीडेशन करो, कंबशन करो इथेनॉल का, बनेगा क्या, बनेगा क्या टू सी ओ टू, बनेगा क्या थ्री एच टू ओ। तो यहाँ पे चार ऑक्सीजन, यहाँ पे तीन ऑक्सीजन, सात, सात में से गया तीन, three by three O two. बस अब डेल्टा का फॉर्मूला लगा दो इस रिएक्शन के लिए, कंबशन इसका दे रखा है, heat of formation of products minus heat of formation of reactant, solve करोगे आंसर आ जाएगा उससे। कितना आंसर इसका, कितना आंसर बताया था मैंने ये,
Minus one ninety two point five आ रहा।
Minus one ninety two point five आ जाएगा आंसर इसका, सही ना, minus one ninety two point five. Twenty fourth question, the flocculation value of HCl, हाँ क्या,
sir ethanol कहाँ दिया हुआ है? सर इथेनॉल कहाँ दिया हुआ है?
सर इथेन।
इथेन है ना?
Heat of formation of ethane, हाँ इथेन का है तो इथेन हाइड्रोजन एंड ग्रेफाइट, ये क्वेश्चन मिसिंग है ये तुम्हारे पास, ये कल क्लास में दिया।
सर नहीं, इथेन का ही करना था। सी टू एच सिक्स।
अच्छा इथेन का ही है, हाँ इथेन का है, सी टू एच सिक्स का, इथे, वो तो कर लोगे ना तुम इसे, तो प्लस थ्री एच टू हो तो जाएगा।
हाँ सर। हाँ हो गया था।
करना इसी तरीके से है हेमांग,
हाँ यस सर।
करना इसी तरीके से हो जाएगा क्वेश्चन, यही फॉर्मूला प्रोडक्ट्स माइनस रिएक्टेंट लगाना है, direct formula. Flocculation value of HCl दे रखा है आर्सेनिक सल्फाइड का, आर्सेनिक सल्फाइड सॉल्यूशन का thirty milli mole per litre, flocculation value दे रखी है इसकी थर्टी मिली मोल पर लीटर एचसीएल की है ये। एच टू फोर, अगर एच टू फोर यूज कर लिया इस जगह, अगर एच टू फोर यूज कर लिया इस जगह तो थर्टी मिली मोल के आधे चाहिए होंगे, पंद्रह मिली मोल चाहिए होंगे पर लीटर, क्योंकि एच टू फोर में दो एच प्लस है, सही ना। For the flocculation of A S two S three, the amount in grams of H two S four in two fifty millilitre, two fifty millilitre के लिए बोल रहा है, तो पंद्रह मिली मोल को भी वन फोर्थ कर देंगे। ओरल क्वेश्चन है, पंद्रह मिली मोल को भी वन फोर्थ, पंद्रह इंटू टेन के माइनस थ्री, पंद्रह इंटू टेन के minus three divided by four, divided by four, क्योंकि टू फिफ्टी मिलीलीटर के लिए पूछा हुआ और दे रखा है एक लीटर के लिए, एक लीटर के लिए दे रखा है, तो ये कितना आ जाएगा three point seven five into ten के minus three, three point seven five into ten के माइनस थ्री मोल आ गए एच टू फोर के, इंटू नाइनटी एट कर देना, आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ रहा है, चलो ये निकाल लेना तुम आंसर है ना। फिर number of S P two hybridise carbon in aspartame is, अब एस्पार्टेम ये क्वेश्चन दो हज़ार एक में आया हुआ एडवांस में, और उस समय एस्पार्टेम का स्ट्रक्चर दिया था और बहुत इजी चीजें पूछी थी कि इसके अंदर कौन कौन से फंक्शनल ग्रुप है, इसमें हाइड्रोफोबिक हाइड्रोलाइज होने के बाद क्या प्रोडक्ट्स मिलेंगे, कौन सा इसमें से ज्यादा पानी के अंदर सॉल्युबल है, इस टाइप के इजी क्वेश्चन पूछे हुए थे। और अभी क्या बोला हुआ है, एस्पार्टेम का स्ट्रक्चर सोचो तुम, और तुम अगर मेरे नोट्स चेक करोगे बायोमोलिक्यूल्स के तो उसके अंदर मैंने एस्पार्टेम का स्ट्रक्चर दिया हुआ है। एस्पार्टेम का स्ट्रक्चर और फिर तुम्हें बताना उसके अंदर कितने कार्बन जो है वो sp2 hybridised है। तो एस्पार्टेम का स्ट्रक्चर ये बनता किससे मिलके है? मैंने बता रखा तुम्हें एस्पार्टिक एसिड और फिनाइल एलानिन एस्टर को कंबाइन करेंगे तो ये बनता है। एक बार तुम थोड़ा सा ऊपर कर दो, मैं बता दूँगा। आज किसी ने पूछा भी था क्लास में ये, मैंने बताया था एक बार ये। एक बार तुम इसको थोड़ा ऊपर कर दो, मैं स्ट्रक्चर बता देता हूँ उसका क्या चीज़ है। अभी तुम्हें आंसर मिल जाएगा। एस्पार्टेम का स्ट्रक्चर थोड़ा स्पेस दिखा मेरे को, क्लीन स्पेस एक बार, मैं बता दूँ इस क्वेश्चन को। Number of sp2 hybridized carbon, ये यहीं पे हो जाएगा, चल छोड़ इतने में हो जाएगा, जो खाली जगह दिख रही थी। हाँ ये थोड़ा सा और ऊपर कर, चलो इधर देख लो। ये aspartic acid, aspartic acid C O H, C O H, C H two, C H N H two और या सी ओ एच लगाते हैं, रुक जाओ, सी ओ ओ एच और सी एच के साथ N H two. Aspartic acid में बस हमने क्या किया है, एक एच हटा करके एन एच टू कर दिया, सक्सीनिक एसिड का एक एच हटा करके एन एच टू लगा दिया है, ये है। और दूसरा जो है वो है phenyl alanine ester. Phenyl alanine के अंदर एन एच टू रखेंगे सामने, एन एच टू सामने क्यों रखा, क्योंकि यहाँ सी ओ एच है, यहाँ एन एच टू रखेंगे। यहाँ पे एलानिन में यहाँ सी एच थ्री आता था, सी एच थ्री का लेना तुम्हें C H two P H, P H यानी फिनाइल ग्रुप, और एस्टर है तो C O O C H three. बस अब तुम काउंट कर लो उसमें, यहाँ से एच, यहाँ से ओ एच बाहर। अब यहाँ पे total S P two hybridized carbon कितने हैं, फिनाइल ग्रुप में छह होते हैं, छह कार्बन होंगे एस पी टू, एक ये एस पी टू है और उसके बाद एक ये वाला एस पी टू आएगा सी ओ एन एच बॉन्ड में, एक ये आएगा और एक ये रहा। कितने हो गए टोटल, नौ आ गए ना पूरे, छह यहाँ पे, एक सात, एक आठ और एक नौ। समझ आ गया कि नहीं, क्लियर अगर?
Yes sir.
तो इसे याद करने वाला मैटर छोड़ना नहीं, बिल्कुल याद करने वाला मैटर करना पड़ेगा। और आज जो क्लास हुई थी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है, मैंने ग्रुप में भेजने को बोला था, किसी को भेजा नहीं किसी ने भी। ये क्रिश,
Yes sir.
हाँ मेरे को एक बार रिकॉर्डिंग अभी भेज देना सही है, इसी तरह तुम भी भेज देना, घर तू भी भेज दियो मेरे को एक बार, है।
यस.
चलो नेक्स्ट टाइम करेंगे आगे। जो क्लास हुई आज की जरूर पढ़ लेना सब, क्लास वाली आज वाली बहुत इंपॉर्टेंट क्लास थी, वो पढ़ लेना जरूर।